नमस्कार दोस्तों, welcome to CS centre Delhi. हम बात कर रहे हैं आज economics का। Economics एक ऐसा सब्जेक्ट है, अगर आप उसको पीसफुली और लॉजिकली कॉन्सेप्चुअली अगर ना पढ़ें तो बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है चीज़ों को समझना। बहुत से टीचर्स ऐसे होते हैं वो इनकम, नेशनल इनकम टॉपिक से ही शुरू करते हैं, जिसमें जीडीपी, जीएनपी, एनएनपी सभी चीज़ें, market price, constant price, real GDP, nominal GDP, GDP deflator, GDP versus GPF, इतने फैक्ट्स, इतने लाइंस ला करके कनेक्ट होने लगते हैं कि नया स्टूडेंट्स पढ़ने को तैयार नहीं होता है। उसको लगता है कि भाई इकोनॉमिक बहुत डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट है। वास्तव में इकोनॉमिक जो कि बहुत डिफ़िकल्ट है और इनकी वर्ड्स के आधार पे ही इनके सभी सलूशन और आंसर्स चेंज हो जाते हैं। यहाँ पे मैं बात करूँगा उन दो वर्ड्स की लेकर के जो आप हमेशा सुनते हैं, बट उसमें बहुत कम ये हो पाता है कि डिफ्रेंशिएट कर पाए। मोबाइल देना। तो इन सभी चीज़ों को जब हम कंसीडर करते हैं तो हमें ये पता होना चाहिए कि वास्तव में economy या economics को कैसे हम स्टडी करें। ओके, दूसरी चीज़ ये होती है कि हमें लॉजिक्स पते होने चाहिए कि economics को कैसे पढ़ना चाहिए। जैसे मैं अगर बात करूँ आप लोगों से लेकर के जियोग्राफी को pressure belt, high pressure, low pressure के आधार पे अगर हम पढ़ें तो जियोग्राफी आसान होती है। दूसरी ये होता है कि हम इकोनॉमिक को जब स्टडी करते हैं तो इसका एक ही कीवर्ड्स होता है जिसको हम कहते हैं डिमांड एंड सप्लाई के आधार पे क्या रिलेशन है, that is called economic. Economic को अगर कोई एक शब्द एक लाइन में आपसे कोई पूछे तो आप सीधे आंसर दे सकते हो कि कंसेप्ट या फिर relation between demand and supply, कितनी मांग है, किस चीज़ की मांग है, this also depend on the income and goods availability in the market, ये कंसेप्ट होना चाहिए। दूसरी चीज़ यह होती है कि जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है आपका economics वर्सेस economy के बारे में, देखिए यहाँ पे economy, नो। अब यहाँ पे एक लग रहा है मिक्स और एक लग रहा है माई, ठीक है। अगर दूसरी तरफ यहाँ देखिए micro macro economy, that is called, हम इसको क्लासिफाई कर रहे हैं माइक्रो मैक्रो। देखिए चीज़ें सेम होती हैं, बस थोड़ा सा रिलेशन बदल जाता है। जब रिलेशन बदल जाता है तो जज्बात भी बदल जाता है, ठीक है। एक सेकेंड, थोड़ा सा हमें टाइम दे दीजिए। अगर हम बात करते हैं economy की बात करते हैं तो इसको अर्थ व्यवस्था हिंदी में और इसको अर्थ शास्त्र के रूप में हम देखते हैं। इनमें बस इतना होता है किस चीज़ को फोकस कर रहे हैं, किस चीज़ को निगलेक्ट करते हैं। अगर जनरली आप हमसे पूछे कि इकोनॉमिक के बारे में, अर्थ शास्त्र के बारे में आप क्या बताना चाहेंगे, तो हम आपको सीधी आसान भाषा में इसको आपको एक चीज़ बताएंगे। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ economics एंड एक सेकेंड, economy. अब हमने कहा अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र, अर्थ व्यवस्था, हमने दो वर्ड यूज किया आपके लिए। जब हम economics की बात करते हैं, ध्यान से सुनिएगा, जब हम अर्थव्यवस्था की बात करते हैं तो इसमें हम बात करते हैं production, demand distribution, consumtion. क्या बात करेंगे? demand distribution की बात करेंगे। इसी के साथ अगर और कंसीडर किया जाए production, production. तीन चीज की बात, production होगा तभी उस चीज की डिमांड होगी और डिमांड तभी सबका फुलफिल कर पाया जाएगा जब production को प्रॉपर तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया जाए। सपोज करिए economics में हर एक चीज़ हर एक जगह नहीं मिलती। गन्ने की खेती नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में नहीं होती, धान की खेती आपका डेक्कन प्लेटू में नहीं होता, कॉटन की खेती गंजेटिक प्लेन में नहीं होती, धान की खेती थार डेजर्ट में नहीं होता। That is true. तो इस वजह से जिस चीज़ की कहीं भी production अगर हो रहा है तो उसका डिस्ट्रीब्यूशन किया जाना चाहिए इक्विटेबल प्रोसेस से। लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन तभी हो सकता है जब उस चीज़ की डिमांड। तमिलनाडु के लोग गेहूं की रोटी नहीं खाते, आप नॉर्थ इंडिया गंजेटिक प्लेन से गेहूं को वहां भेज भी देंगे तो कोई मतलब नहीं निकलेगा। That means जिस चीज की जहां पे डिमांड हो उसकी सप्लाई किया जाए। That is clear. अब इसके बाद हम अगर आपसे बात करें economics, अर्थशास्त्र जो है इसका कॉन्सेप्ट या लॉजिक समझना डिफिकल्ट तो नहीं है, होलिस्टिक बात करता है। अभी इकोनॉमिक की बात, अर्थव्यवस्था की बात अभी बाकी है और ये इंडिविजुअल सेंट्रिक होता है। जब इसको इंटर रिलेट हम जब करते हैं तब यह चीज काम करती है। Means first of all economics and the second thing the economy. अर्थशास्त्र, अर्थव्यवस्था, सिस्टम कैसा है, सिस्टम कैसा है आपका, अर्थशास्त्र की व्यवस्था का, अर्थव्यवस्था कैसी है, इस चीज को ये inter relation between production and consumtion, inter relation between P से production, डी से डिमांड कर दीजिए, consumtion, डिमांड। डिमांड को हम इकोनॉमिक के टर्म में consumtion भी बोलते हैं। डिमांड एंड या फिर consumtion. जब डिमांड करेगा कोई चीज़ कंज्यूम करने के लिए तो करेगा, ठीक है। तो कहने का मतलब जब ये पर्टिकुलर डिमांड ये चीज़ फुलफिल करता है production होता है, और जब इनका डिपेंडेंसी हो जाती है डिमांड production उसी चीज़ का किया जाएगा जिसका डिमांड मार्केट में है। मार्केट में आईफोन की डिमांड है, आप ब्लैक एंड वाइट नोकिया 1600 production कर रहे हो, कोई नहीं लेगा। क्यों नहीं लेगा? क्योंकि उसके पास और भी ऑप्शंस कंपनी के द्वारा प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अगर आप अपनी कंपनी से नहीं उसको फुलफिल कर पाएंगे तो। सैमसंग कंपनी की जो स्क्रीन टच मोबाइल थी, शुरू में बहुत बुरा उसका फीडबैक था, स्क्रीन टच खराब था, लेकिन उसने अपने आप को इम्प्रूव किया और आज सैमसंग एक ब्रांड के रूप में इतनी बड़ी मोबाइल फ़ोन कंपनी में आ गई है कि सबसे पहले लोग अगर नॉर्मल बजट की बात करें सैमसंग ही आती है, आईफोन वो अलग चीज़। तो इस चीज़ को करते हैं। लेकिन जब हम इकोनॉमिक की बात करते हैं, ये दो तरह की होती है। एक होती है आपकी मैक्रो इकोनॉमिक और दूसरा होता है macro economics. That is the true. इसे मैं इसको लिख रहा हूँ, थोड़ा सा आपको लग रहा होगा घोच-पोच हो गया है, ठीक है। माइक्रो इकोनॉमिक, अब सही है, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको ये चीज। इस चीज को कंसीडर करें। अब आपके दिमाग में आएगा यहाँ पे तो आपने बताया, ठीक है, अब इसमें मैक्रो मैक्रो का मतलब कैसे कंसीडर किया जाए। तो जब हम मैक्रो इकोनॉमिक की बात करते हैं तो इसमें इंडिविजुअल पर्सन की बात करते हैं कि चॉइस क्या है। लेकिन जब मैक्रो इकोनॉमिक की बात करते हैं तो एग्रीगेट इकोनॉमिक की बात करते हैं, एग्रीगेट इकोनॉमिक की बात करते हैं।
Economics की बात हम करते हैं। That is true. In this context कोई चीज जब होता है तो हम आगे उसको प्रोसीड करते हैं। अब आते हैं जो मैंने कहा यहाँ पे लेकर के, फिर से मैं इंडिकेट कर रहा हूँ। मैंने कहा, फिर से लिख रहा हूँ, economics, economy, और ये दो तरह की होती है, एक माइक्रो और एक होता है macroeconomics होती है। उसी तरह economy की जब हम बात करते हैं, ठीक है, economic की बात करते हैं based on the nature of demand, based on nature of demand plus demand और प्लस जो है कि सप्लाई, सप्लाई के आधार पे हम इसको तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं economy को, पहला, दूसरा एंड तीसरा। पहला हम कहते हैं कि market economy, दूसरा बोलते हैं non market economy करते हैं, और तीसरा हम बोलते हैं mixed economy. बात समझ में आई कुछ नहीं? फिर हम दूसरे इसको हम कहेंगे कैपिटल, एक capitalist economy, इसको कहेंगे socialist Economy इसको कहेंगे, एक ही नाम से बोलेंगे, इसको कहेंगे हिंदी में, फिर से यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, इसको हम हिंदी में बोलेंगे, कहेंगे बाजार, पूंजी, पूंजीवाद अर्थव्यवस्था, समाजवाद या समाजवादी, और इसको बोलेंगे मिश्रित अर्थव्यवस्था। मिश्रित अर्थव्यवस्था इन the context में इंडिया जो 1947 में इंडिपेंडेंट हुआ, इसने इसे इकोनॉमिक को फॉलो किया। दूसरी, अब इसको हम कैसे और कंसीडर करेंगे, आराम से समझेंगे। अब इसको हमें समझना है तो हम अलग एक अलग ऐसे समझेंगे। इसका मतलब होता है production जो करना है, production जो मार्केट में करना, उत्पादन जो करना है हमें मार्केट में, जिसकी डिमांड हो, डिमांड के आधार पे हम इसको production करें। लेकिन नॉन मार्केट में हम ये बात करेंगे, इसको रेगुलेट करेंगे, रेगुलेट करेंगे कि हर चीज़ की अवेलेबिलिटी, हर मोबाइल फ़ोन की अवेलेबिलिटी मॉडल का मार्केट में होना चाहिए। दूसरी चीज़, तीसरी जो मिक्स है, इसका भी थोड़ा सा नकल कर लेंगे, इसका भी जिस चीज़ की ज़रूरत होगी कि भैया अनलिमिटेड चलना देना चाहिए, चलेगी, जिसको लगेगा रेगुलेट करना, कंट्रोल करना, करना चाहिए। मार्केट कैपिटल इकोनॉमिक में स्टेट या फिर गवर्नमेंट का जो रोल होता है दोस्तों वो जीरो होता है, नहीं होता। इसमें होता है गवर्नमेंट का रोल होता है कितना, और इसमें भी गवर्नमेंट का रोल होता है। जब 1945 में सेकंड, यहाँ पे मैं लिखूंगा इस चीज़ को लेके, यहाँ पे जब दोस्तों 1945 में सेकेंड वर्ल्ड वार एंड होता है। 1945 से लेकर के 1919 तक एक कोल आइडियोलॉजिकल वार चलता है, जिसको कहते हैं विचारधारा की धारा की लड़ाई। ठीक है, विचारधारा की लड़ाई। जब विचारधारा की हम लड़ाई लड़ते हैं तो इसमें एक जो capitalist होते थे, capitalist जिसको यूएसए रिप्रेजेंट कर रहा था, और एक थे socialist जिसको कहते हैं non market economic, इसको यूएसएस रिप्रेजेंट कर रहा था। तो ये basic information economics, economic, micro economic, macro economic के बीच में हमने डिफरेंसेस देखा। कोई डाउट्स हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिएगा, हम ज़रूर रिस्पॉन्स करेंगे। तब तक के लिए thank you for the discussion.